साथियों नमस्कार। राजस्थान की कला संस्कृति और इतिहास का Rapid Revision, क्विक रिवीजन हमारा लगातार जारी है और इस क्विक रिवीजन से बहुत सारे क्वेश्चन पीटीईटी परीक्षा में और बीएसटीसी परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। इनके लिए हमने आगे सीरीज जारी की है और लगातार हम रिवीजन करेंगे। इसके लिए पॉइंट्स मैं आपके सामने लाया हूँ। ये देखिए पॉइंट्स हैं। निम्बार्क संप्रदाय की निम्बार्क संप्रदाय की राजस्थान में मुख्य पीठ जो है वो किशनगढ़ के पास सलेमाबाद में स्थित है। ये सलेमाबाद हमें याद रखना है। निम्बार्क संप्रदाय की जो मुख्य पीठ है, निम्बार्क संप्रदाय जो है वहां उसकी जो मुख्य पीठ है वो कहाँ पर है? सलेमाबाद में है। सलेमाबाद जगह हमें याद रखनी है। निम्बार्क संप्रदाय जो परशुराम संप्रदाय भी कहलाता है, इस संप्रदाय के बारे में आ, कहा जाता है कि भाई इसमें राधा और कृष्ण में से राधा को ज्यादा महत्व दिया जाता है, राधा जी की पूजा को ज्यादा महत्व दिया जाता है। याद रखेंगे निम्बार्क संप्रदाय की मुख्य पीठ सलेमाबाद। रामानंदी संप्रदाय, रामानंदी संप्रदाय की राजस्थान में जो मुख्य पीठ है वो गलताजी में है। ये पॉइंट हमें याद रखना है। दो संप्रदाय हैं, एक संप्रदाय आता है राम स्नेही, राम स्नेही संप्रदाय। राम स्नेही संप्रदाय जो है वो निर्गुण भक्ति शाखा का संप्रदाय है। इसके अलावा हमारा ये जो रामानंदी संप्रदाय है, रामानंदी संप्रदाय सगुण भक्ति शाखा का संप्रदाय है और इसकी मुख्य पीठ जो है वो गलताजी में है। इस पीठ की स्थापना किसने की? तो इस पीठ की स्थापना करने वाले हैं कृष्णदास पयहारी जी। कृष्णदास पयहारी जी राजस्थान में रामानंदी संप्रदाय के प्रवर्तक कहे जा सकते हैं। आगे पॉइंट्स पे बात करें, संत पीपाजी। संत पीपाजी जो हैं वो दर्जी समुदाय के आराध्य देवता हैं। संत पीपाजी जिनका जन्म स्थान गागरोन दुर्ग, जिनका छतरी जो है उनकी वो गागरोन दुर्ग में बनी हुई है और गागरोन के राजकुमार थे, राजा थे, प्रताप सिंह के नाम से थे, बाद में संत हो गए और पीपाजी कहलाए। तो पीपाजी के जो अनुयायी हैं वो कौन से समुदाय के लोग हैं? दर्जी समुदाय के। दर्जी समुदाय के आराध्य देवता पूछे जाएं तो संत पीपाजी। संत मावजी के जो उपदेश हैं, सावला गांव डूंगरपुर में जिनका जन्म हुआ मावजी महाराज, मावजी महाराज के जो उपदेश हैं वो क्या कहलाते हैं? चोपड़ा कहलाते हैं। मावजी महाराज ने एक संप्रदाय चलाया था, निष्कलंकी संप्रदाय, और इन्होंने जन जागृति के लिए एक आंदोलन भी चलाया था मेवाड़ क्षेत्र में आदिवासियों को जागृत करने के लिए। हमें यहाँ याद रखना है संत मावजी के उपदेश क्या कहलाते हैं? चोपड़ा कहलाते हैं। और संप्रदाय कौन सा चलाया है? निष्कलंकी संप्रदाय। ये पॉइंट हमें याद रखना है। रामस्नेही संप्रदाय जो है, रामस्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक पूछे जाते हैं तो संत रामचरण जी हैं। निर्गुण भक्ति शाखा का संप्रदाय है रामस्नेही संप्रदाय, और रामस्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक पूछे जाएं, राजस्थान में रामस्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हैं, तो संत रामचरण जी हैं। आगे पॉइंट्स पे बात करें, अभी जिसकी बात कर रहे थे रामस्नेही संप्रदाय की, इसी रामस्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ जो है वो शाहपुरा भीलवाड़ा में है। कौन सी जगह पर है? शाहपुरा भीलवाड़ा में। अभी तो शाहपुरा अलग हो गया, तो शाहपुरा ही हमें याद रखना है, जहां फूलडोल का मेला लगता है। रामस्नेही संप्रदाय की मुख्य पीठ है, वहां पर कौन सा मेला लगता है? फूलडोल का मेला आयोजित होता है और ये मुख्य पीठ जो है शाहपुरा में है। इसके बाद बात करें चरणदास जी। चरणदास जी ने चरणदासी संप्रदाय चलाया और इस संप्रदाय के कितने नियम हैं? बयालीस नियम हैं। चरणदास जी को याद रखने के लिए अक्सर मैं पंक्तियां बताता रहता हूं। जन्म लिया डेहरा अलवर में, याद हो जाएंगी आपको पंक्तियां सुनेंगे तो। जन्म लिया डेहरा अलवर में, दिल्ली जाकर पीठ बनाई। चरणदास की दो शिष्या हैं, दयाबाई और सहजोबाई। कुछ पॉइंट्स हैं, जन्म स्थान पूछा जाए डेहरा अलवर, इसके बाद इनकी मुख्य पीठ कहाँ पर है, तो चरणदास जी की मुख्य गद्दी, जो मुख्य गद्दी मुख्य पीठ जिसको कह सकते हैं, वो दिल्ली में है। जन्म लिया डेहरा अलवर में, दिल्ली जाकर पीठ बनाई। चरणदास की दो शिष्या जिनके नाम आगे दिए हुए हैं, दयाबाई और सहजोबाई। दयाबाई और सहजोबाई। दयाबाई ने लिखा है, एक रचना है दयाबाई की, दयाबोध। क्या नाम है? दयाबोध। और सहजोबाई की रचना है सहज प्रकाश। सहज प्रकाश। ये रचनाएं भी हमें याद रखनी है। चरणदास जी इनके गुरु हैं दयाबाई और सहजोबाई के, यह बात भी याद रखनी है। संत धन्ना जी, संत धन्ना जी जिनका जन्म स्थान और पूजा स्थान दोनों ही कहाँ पर हैं? धोबन गांव टोंक में है। यह पॉइंट भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। संत धन्ना जी का जन्म स्थान पूछा जाए, पूजा स्थान पूछा जाए, धोबन गांव। और संत धन्ना जी ऐसे संत हैं राजस्थान में जिनके अनुयायी अदर स्टेट से भी आते हैं, पंजाब हरियाणा क्षेत्र से भी किसान लोग संत धन्ना जी के यहाँ आते हैं। भक्त कवि दुर्लभ को राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है, ये पॉइंट हमें याद रखना है। राजस्थान का नरसिंह ये उपनाम है, किसका उपनाम है? तो राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है भक्त कवि दुर्लभ को। इसके बाद अगला पॉइंट है लालदास। लालदास जी ने कौन सा संप्रदाय चलाया है? लालदास जी ने लालदासी संप्रदाय चलाया है, यह बात हमें याद रखनी है। एक संत हैं लालगिरी जी महाराज, उनका संबंध इस संप्रदाय से नहीं है, केवल इसमें लालदास जी याद रखने हैं। लालदास जी जो हैं इन्होंने संप्रदाय चलाया है लालदासी संप्रदाय। और लालदास के जो उपदेश हैं क्या कहलाते हैं? लालदास की चेतावनियां कहलाते हैं। लालदास की चेतावनियां कहलाते हैं लालदास जी के उपदेश। लगातार रिवीजन चल रहा है, क्विक रिवीजन चल रहा है और ये रिवीजन आपके लिए बहुत फायदेमंद होने वाला है।
नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें, हरिदास निरंजनी संत हैं राजस्थान के। हरिदास निरंजनी जिनका जन्म स्थान कापड़ोद नागौर में है। हरिदास निरंजनी जो हैं इन्हें कलयुग का वाल्मीकि कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कलयुग का वाल्मीकि। उपनाम पूछा जाए कलयुग का वाल्मीकि कौन से संत को कहा जाता है, तो वो नाम होता है हरिदास निरंजनी। इन्होंने निरंजनी संप्रदाय चलाया। कलयुग का वाल्मीकि इसलिए कहा जाता है कि जिस तरह से संत वाल्मीकि पहले डाकू थे, लुटेरे थे, उसके बाद वो संत बन गए और रामायण की रचना की। ऐसे ही हरिदास जी जो थे वो पहले कुछ ऐसी गतिविधियों में भाग लिया करते थे, लूटपाट की गतिविधियों में भाग लिया करते थे, उसके बाद उनका हृदय परिवर्तन हुआ और वो संत बन गए, इसलिए इनको कलयुग का वाल्मीकि कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें, मीराबाई के गुरु का नाम क्या है? तो मीराबाई के गुरु का नाम है संत रैदास। संत रैदास जो हैं इनकी छतरी कहाँ बनी हुई है? रैदास जी की छतरी चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में बनी हुई है। राजस्थान के संत हैं, वाराणसी बनारस क्षेत्र में इनका जन्म हुआ और कर्मभूमि राजस्थान को बनाया। मीराबाई जी ने इनको अपना गुरु बना लिया था संत रैदास को, और चित्तौड़गढ़ के किले में संत रैदास जी की क्या बनी हुई है? छतरी बनी हुई है। अलखिया संप्रदाय, अलखिया संप्रदाय चूरू जिले के स्वामी लालगिरी द्वारा स्थापित किया गया। अभी लालदासी संप्रदाय की बात हो रही थी जिसके प्रवर्तक लालदास जी हैं। यहाँ एक अलग नाम आया है, लालगिरी जी महाराज। लालगिरी महाराज जो हैं इन्होंने एक संप्रदाय चलाया है, वो संप्रदाय का नाम है अलखिया संप्रदाय। रहने वाले चूरू के हैं, लेकिन संप्रदाय की मुख्य पीठ जो है वो कहाँ पर है? बीकानेर में है। तो अलखिया संप्रदाय की मुख्य पीठ पूछी जाती है तो बीकानेर में। और अलखिया संप्रदाय के प्रवर्तक लालगिरी जी का जन्म स्थान या कार्यभूमि पूछी जाए तो वो कौन सा जिला है? चूरू जिला है। ये कहा जाता है कि बीकानेर किले के सामने एक लाल पत्थर गढ़ा हुआ है, वह मुख्य पीठ के तौर पे माना जाता है अलखिया संप्रदाय में। तो ये पॉइंट याद रखना है। आगे बात करें, नरहड़ पीर का नाम हजरत शक्कर बाबा बताया जाता है, इन्हें बागड़ के धनी कहा जाता है। बागड़ के धनी पूछे जाते हैं तो नाम आता है नरहड़ पीर का। झुंझुनू में हजरत शक्कर बाबा बताया जाता है इनका नाम। इनको हिंदू लोग भी पूजते हैं और मुसलमान लोग भी इनकी पूजा करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इस मस्जिद में, इस मंदिर में इनके यहाँ जो छत है उस छत से शक्कर टपकती है, मीठा पानी टपकता है, इसलिए इनको शक्कर वाले बाबा कहा जाता है, शक्कर बाबा पीर कहा जाता है। विस्तार से बात नहीं करेंगे हम, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने पृथ्वीराज चौहान तृतीय के काल में अजमेर को अपनी कार्यस्थली बनाया था। ये क्वेश्चन परीक्षा में लगातार घूमता है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके समय राजस्थान आए? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय ये अजमेर क्षेत्र को अपनी कार्यस्थली बनाते हैं। कौन?
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। आगे बात करें, हमीदुद्दीन नागौरी को सुल्तान तारकीन कहा जाता है, सन्यासियों का सुल्तान। सुल्तान तारकीन का मतलब होता है सन्यासियों का सुल्तान कहा जाता है, तो ये नाम आता है हमीदुद्दीन नागौरी का। इसके बाद आगे बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़े तो मीराबाई जो हैं राजस्थान की राधा कहलाती हैं, ये मीराबाई का उपनाम हो जाता है। मीराबाई का उपनाम, जिन्होंने मीरा दासी संप्रदाय चलाया, दासी संप्रदाय चलाया, तो मीराबाई का उपनाम पूछा जाए तो क्या है? राजस्थान की राधा कहलाती हैं। इन्होंने मीरा दासी या दासी संप्रदाय चलाया है, ये पॉइंट भी आगे लिखा हुआ है। इसके बाद मीरा की उपासना का जो भाव है, मीराबाई की उपासना का जो भाव है, कृष्ण के प्रति उनका जो भाव है वो माधुर्य भाव का है, प्रेमपूर्ण भक्ति इनकी है, तो माधुर्य भाव हमें याद रखना है, माधुर्य भाव की उपासना करी मीराबाई ने। इसके बाद अगला पॉइंट है गौरीबाई। गौरीबाई जो हैं डूंगरपुर क्षेत्र की संत महिला हैं और इनको वागड़ की मीरा कहा जाता है। डूंगरपुर बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है, डूंगरपुर बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है वो वागड़ कहलाता है, और इस वागड़ क्षेत्र की मीरा अगर किसी को कहा जाता है तो वो नाम है गौरीबाई। इसके बाद है संत महिला रानाबाई। संत महिला रानाबाई को राजस्थान की दूसरी मीरा के नाम से जाना जाता है। नावा नागौर में इनका पूजा स्थल है। संत महिला है रानाबाई, इनको क्या कहते हैं? राजस्थान की दूसरी मीरा कहा जाता है। आगे पॉइंट पे बात करें, सोमेश्वर मंदिर किराडू बाड़मेर, जिसे मूर्तियों का खजाना कहा जाता है, ये पॉइंट याद रखना है। किराडू में ये मंदिर है सोमेश्वर मंदिर, और बहुत सारी मूर्तियों का यहाँ भंडार है, इसलिए इसको मूर्तियों का खजाना कहते हैं। किराडू जो है बाड़मेर का, इसको राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। खजुराहो जो जगह है मध्य प्रदेश में है और अपने दीवारों पर, मंदिरों की दीवारों पर अश्लील चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे ही कुछ चित्र यहाँ किराडू से प्राप्त होते हैं, ऐसे ही कुछ मंदिरों पे कलाकृतियां किराडू में प्राप्त होती हैं, इसलिए किराडू जो है, इस किराडू को राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। ये पॉइंट याद रखेंगे। आगे बहुत सरल सा पॉइंट है, ब्रह्मा मंदिर के लिए कौन सी नगरी प्रसिद्ध है? तो ब्रह्मा मंदिर के लिए जो नगरी प्रसिद्ध है वो है पुष्कर। ये पॉइंट याद रखें। सिरे मंदिर जालौर, सिरे मंदिर जो है जालौर में, ये ऋषि जालंधर नाथ की तपोस्थली है। नाथ संप्रदाय के एक बड़े संत हैं जालंधर नाथ, और जालंधर नाथ ने अपनी तपस्या के लिए जो भूमि चुनी वो कौन सी जगह है? जालौर क्षेत्र है, जिसमें मंदिर कौन सा है? सिरे मंदिर। सिरे मंदिर जालौर जालंधर नाथ की तपोस्थली है। आगे बढ़ते हैं, दिलवाड़ा जैन मंदिर। दिलवाड़ा जैन मंदिर जो है पांच मंदिरों का समूह है, लेकिन दो मंदिर बड़े प्रसिद्ध हैं, विमल वसई का मंदिर और लूण वसई का मंदिर। ये पॉइंट याद रखना, बहुत बार परीक्षाओं में आता है। विमल वसई और लूण वसई मंदिर दिलवाड़ा के जैन मंदिरों में आते हैं। दिलवाड़ा माउंट आबू सिरोही। लूण वसई मंदिर जो है इसके निर्माता कौन है? वास्तुपाल एवं तेजपाल हैं। विमल वसई के निर्माता पूछे जाएं तो विमल शाह हैं। विमल वसई के निर्माता विमल शाह, और लूण वसई के निर्माता पूछे जाते हैं तो वास्तुपाल एवं तेजपाल का नाम आता है। लूण वसई जो मंदिर है यहाँ देवरानी जेठानी के गवाक्ष बने हुए हैं। देवरानी जेठानी के गवाक्ष पूछे जाते हैं। गवाक्ष को गोखड़े शब्द लिखा हुआ मिलता है। गोखड़े एक तरह से खिड़की टाइप में हम कह सकते हैं, या एक पत्थर की कटाई इस ढंग की उस उसमें जालियों पे की जाती है, उनको गवाक्ष कहा जाता है। तो ये देवरानी जेठानी के जो गवाक्ष हैं वो कौन से मंदिर में हैं? लूण वसही मंदिर में हैं। इसके बाद माउंट आबू सिरोही में रसिया बालम का मंदिर स्थित है। ये पॉइंट हमें याद रखना है। रसिया बालम का मंदिर, जिनकी एक बड़ी प्रसिद्ध कहानी है राजस्थान में, जिसको कभी हम आगे चर्चा करेंगे। तो ये माउंट आबू में मंदिर बना हुआ है, रसिया बालम का मंदिर। नेक्स्ट पॉइंट है, सास बहू का मंदिर कहां पर है? नागदा उदयपुर में है। सास बहू का जो मंदिर है जिसको सहस्त्रबाहु मंदिर, मूल नाम तो है सहस्त्रबाहु मंदिर, लेकिन इसको अपभ्रंश में जनता ने भाषा में क्या कर लिया है, सास बहू मंदिर। तो सास बहू मंदिर पूछा जाए तो नागदा उदयपुर में है। बेसिक पॉइंट्स हैं और बेसिक परीक्षाओं के लिए, सामान्य या थोड़े हल्के लेवल की परीक्षाओं के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इसलिए हमें इन पे ध्यान रखना है। सास बहू का जो मंदिर है नागदा उदयपुर में। जगत अंबिका मंदिर कहाँ पर है? उदयपुर में है और इसे मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। मैंने अभी बताया था किराड़ू को राजस्थान का खजुराहो कहते हैं, लेकिन मेवाड़ क्षेत्र का खजुराहो पूछा जाए तो अंबिका मंदिर है जिसका स्थान है जगत, और ये किस जिले में है? उदयपुर में है। तो ये पॉइंट याद रखेंगे, जगत का अंबिका मंदिर उदयपुर में है जिसे मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं। एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर में स्थित है। उदयपुर के राजाओं के कुल देवता माने जाते हैं। बप्पा रावल ने एकलिंग जी को मेवाड़ रियासत का राजा घोषित किया और स्वयं को और अपने वंशजों को, आगे जो आने वाली पीढ़ी है उन सबको एकलिंग जी का दीवान घोषित किया। तो उन्होंने कहा कि एकलिंग जी ही हमारे राजा हैं। तो एकलिंग जी जो हैं वो मेवाड़ के, उदयपुर के राजाओं के कुल देवता हैं। आगे बात करें, जगदीश मंदिर उदयपुर को सपने से बना मंदिर कहा जाता है। ये पॉइंट याद रखना है। सपने से बना मंदिर पूछा जाए तो जगदीश मंदिर उदयपुर है। इसकी कहानी है जिसपे कभी हम आगे चर्चा करेंगे।
आगे पॉइंट है बेणेश्वर धाम डूंगरपुर। बेणेश्वर धाम डूंगरपुर को आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। इसी को बागड़ का पुष्कर कहते हैं और बागड़ का कुंभ भी इसी को कहा जाता है। माघ पूर्णिमा को यहाँ मेला लगता है और ये आदिवासियों का सबसे बड़ा मेला है, या कह सकते हैं दक्षिणी राजस्थान का सबसे बड़ा मेला है। तो माघ पूर्णिमा को ये मेला आयोजित होता है बेणेश्वर धाम में और आदिवासियों का कुंभ कहलाता है। देव सोमनाथ मंदिर कहाँ पर है? डूंगरपुर में है। ये पॉइंट इसलिए मैंने लिखा हुआ है कि एक सोमनाथ मंदिर है जो पाली में है, ये याद रखेंगे। सोमनाथ मंदिर, सोमनाथ मंदिर पाली में, लेकिन देव सोमनाथ मंदिर पूछा जाए, देव लगा दिया जाए आगे, तो देव सोमनाथ मंदिर डूंगरपुर में है। आगे पॉइंट है मातृकुंडिया मंदिर रासमी गांव चित्तौड़गढ़ में है। इसे मेवाड़ का हरिद्वार कहा जाता है। मातृकुंडिया का जो मंदिर है इसको क्या कहते हैं, इसका उपनाम क्या है? मेवाड़ का हरिद्वार। और कौन से जिले में है? चित्तौड़गढ़ में। आगे बात करें विभीषण मंदिर। विभीषण मंदिर जो प्रसिद्ध है कहां पर है? कैथून कोटा में है। कई बार परीक्षाओं में पूछा हुआ क्वेश्चन है, विभीषण मंदिर राजस्थान का प्रसिद्ध विभीषण मंदिर कहां पर स्थित है? तो ये कैथून में स्थित है, कोटा में। आगे बात करें शीतलेश्वर महादेव का मंदिर कहां पर है? झालरापाटन झालावाड़ में। यूं तो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये राजस्थान का पहला तिथि अंकित मंदिर है जिसपे समय लिखा हुआ मिला है, जिसके प्रमाणित, जिसको प्रमाणिक कहा जा सकता है कि ये इस समय बनाया हुआ है। और कौन से सन में बना हुआ है? छह सौ नवासी ईस्वी का ये बना हुआ है शीतलेश्वर महादेव का मंदिर। इसलिए परीक्षा में पूछा जाता है क्योंकि ये राजस्थान का पहला समयांकित मंदिर है जिसपे समय अंकित है। सात सहेलियों का जो मंदिर है, सात सहेलियों का मंदिर कहां पर है? झालरापाटन में है। झालरापाटन घंटियों का शहर, सिटी ऑफ बेल्स इसको कहते हैं, झालरापाटन झालावाड़। यहाँ सात सहेलियों का मंदिर है और इस सात सहेली मंदिर को ही सूर्य मंदिर के नाम से जाना जाता है। और विशेष बात यह है कि कर्नल जेम्स टॉड ने इसे चार भुजा मंदिर कहा है। चार भुजा मंदिर बताया है सात सहेली मंदिर को कर्नल जेम्स टॉड ने, जबकि चार भुजा नाथ मंदिर दूसरा भी है जिसके बारे में अभी हम आगे बात कर लेते हैं। ये लिख रहा चार भुजा का जो मंदिर है मेड़ता नागौर में है, जो मीराबाई को समर्पित है, जबकि कर्नल जेम्स टॉड ने झालरापाटन के सात सहेली मंदिर को भी चार भुजा का मंदिर कहा है। और मूल रूप से चार भुजा नाथ का जो मंदिर है वो कहां पर है? मेड़ता नागौर में स्थित है। आगे पॉइंट्स पे बात करें, त्रिनेत्र गणेश जी सभी जानते हैं कहां पर हैं, रणथंभौर में है, सवाई माधोपुर में। तो त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर, तीन नेत्र वाले गणेश जी का मंदिर रणथंभौर सवाई माधोपुर में है। इसके साथ मुझे एक बात और याद आती है जिसका आंसर आप कमेंट में बता दीजिएगा।
त्रिनेत्र गणेश जी रणथंभौर में है। मैं पूछ रहा हूं आपसे कि लेटे हुए गणेश जी का मंदिर कहां पर है? लेटे हुए गणेश जी। और ये भी आपको पता हो, ये आप कमेंट में कर दें तो फिर एक और क्वेश्चन है, उसका भी आप कमेंट में जवाब दीजिएगा। वो क्वेश्चन ये है कि खड़े हुए गणेश जी का मंदिर कहाँ पर है। नेक्स्ट वीडियोज में आपसे इसके बारे में बात करेंगे। खड़े गणेश जी राजस्थान में कहाँ पर खड़े गणेश जी का मंदिर है। आगे बात करते हैं, गंगा मंदिर एवं लक्ष्मण मंदिर भरतपुर जिले में स्थित हैं। लक्ष्मण जी जो हैं भरतपुर रियासत के जाट राजवंश के कुल देवता हैं। जाट राजवंश के कुल देवता पूछे जाते हैं लक्ष्मण जी, भगवान राम के छोटे भाई लक्ष्मण जी। और इनका मंदिर बना हुआ है कहां पर? भरतपुर जिले में। गंगा मंदिर और लक्ष्मण मंदिर के लिए प्रसिद्ध है जिला भरतपुर। सालासर बालाजी जो हैं कहां पर हैं? चूरू में हैं। इसके बाद चारभुजा का मंदिर हो गया। श्रीनाथ जी मंदिर कहां पर है? नाथ द्वारा में है। श्रीनाथ जी मंदिर नाथ द्वारा में है, सीहाड़ गांव में स्थित है। राणा राज सिंह के समय इस मंदिर की स्थापना करवाई गई थी। इसके पीछे बहुत लंबा इतिहास है कि औरंगजेब जब मंदिरों को तोड़ रहे थे उस समय पर मथुरा वृंदावन में मूर्तियों को तोड़ा जा रहा था। दामोदर और गोविंद मंदिरों के महंत थे, वो आए और हिंदुआ सूरज जो राणा कहलाते हैं राजस्थान में मेवाड़ रियासत के, उन्होंने इनको शरण दी और कहा, राणा राज सिंह थे उस समय पर। पूरी एक डिटेल्ड कहानी है, कविता भी है उस पर कि उसमें उन्होंने कहा था कि मैं एक लाख हिंदुओं का शीश कटवा दूंगा, लेकिन नाथ श्रीनाथ जी की मूर्ति को हाथ नहीं लगाने दूंगा, टूटने नहीं दूंगा। ऐसी पूरी व्याख्या है। पिछवाई कला के लिए प्रसिद्ध है नाथद्वारा और अन्नकूट महोत्सव भी यहाँ का प्रसिद्ध है श्रीनाथ जी मंदिर का। तो ये पॉइंट याद रखेंगे। मेहंदीपुर बालाजी कहाँ पर है? तो मेहंदीपुर बालाजी का प्रसिद्ध मंदिर दौसा में है। इसके बाद हर्षद माता मंदिर, कई बार परीक्षाओं में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हर्षद माता मंदिर आभानेरी दौसा में है और ये मंदिर विष्णु भगवान को समर्पित है। इसके बाद मरुस्थल से घिरे हुए जो दुर्ग हैं, मरुस्थल से घिरे हुए दुर्गों को क्या कहा जाता है? धानवन दुर्ग कहा जाता है। दुर्गों से उठाया हुआ टॉपिक है, दुर्गों से उठा हुआ वन लाइनर पॉइंट है धानवन दुर्ग। धानवन दुर्ग किसको कहते हैं? ऐसे दुर्ग जो चारों ओर जिनके रेगिस्तान हो, जिनके चारों ओर मरुस्थल हो, ऐसे दुर्गों को धानवन दुर्ग कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे जैसलमेर का किला धानवन दुर्ग की श्रेणी में आता है। लगातार आपके लिए रिवीजन करवाया जा रहा है, क्विक रिवीजन कराया जा रहा है, बहुत फास्ट रिवीजन कराया जा रहा है ताकि आपको आने वाली परीक्षा में बहुत जल्दी से मैटर प्रोवाइड करवाया जा सके और सारे पॉइंट्स आपको क्लियर कराए जा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।